नमस्कार दोस्तों, आपके अच्छे स्वास्थ्य की शुभकामना के साथ मैं आज का टॉपिक लेकर के आया हूं इनकम टैक्स पर। क्या अचल संपत्ति बेचने पर ITR भरना जरूरी है? ये क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस सर finance (no.2) act 2019 में आए एक अमेंडमेंट की वजह से काफ़ी बढ़ गई। तो मैं इस वीडियो के थ्रू जनता जनार्दन के पॉइंट ऑफ व्यू ये पॉइंट सामने लेकर के आना चाह रहा हूं कि अगर आपने कोई एक इमूवेबल प्रॉपर्टी बेची है, मान लीजिए आपने उस प्रॉपर्टी का री इन्वेस्टमेंट कर लिया है, आपने कोई नया मकान बना लिया है, तो क्या ऐसी परिस्थिति में ITR भरना जरूरी है या नहीं है? इन्हीं प्रश्नों को लेकर के मैं आगे आपके साथ इसी वीडियो में बढ़ता हूं। तो आज की वीडियो में सर मुख्य बिंदु क्या-क्या हैं, अचल संपत्ति के प्रकार एक बार संक्षिप्त में आपके सामने लेकर के आना, to understand them in brief. कौन सी अचल संपत्ति पर बेचने पर हुआ कैपिटल गेन टैक्सेबल होता है, which immovable property if sold will generate capital gain in the hands of an assessee. क्या कैपिटल गेन का पुनः नियोजन करने पर भी ITR भरना जरूरी है? When you have already reinvested the proceeds of a real estate, then whether it is still mandatory for you to file the ITR, which is the core part of today's discussion. और ITR न भरने के क्या परिणाम हो सकते हैं, what could be the consequences of non filing ITR. तो मैं ये सारे पॉइंट सर आगे आपके साथ डिस्कस करने चल रहा हूं। सबसे पहली बात दोस्तों, अचल संपत्ति के प्रकार, what are the various types of immovable property. आवासीय भूमि या मकान संपत्ति, रेजिडेंशियल लैंड या रेजिडेंशियल हाउस, पहला बाइफर्केशन। व्यावसायिक या औद्योगिक भूमि, यानी कोई कॉमर्शियल लैंड हो सकती है, कॉमर्शियल बिल्डिंग हो सकती है, या कोई पर्टिकुलर इंडस्ट्रियल लैंड या इंडस्ट्रियल बिल्डिंग भी आपके पास में ऑनरशिप में हो सकती है। और तीसरा जो एक महत्वपूर्ण पार्ट है वो है दोस्तों कृषि भूमि यानी एग्रीकल्चर लैंड। तो ये सर इमूवेबल प्रॉपर्टी के कुछ बाइफर्केशन हैं जो इनकम टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू टैक्सेशन के एस्पेक्ट से देखे जाते हैं। अब बड़ी महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, कौन सी अचल संपत्ति बेचने पर हुआ कैपिटल गेन टैक्सेबल होता है? तो मैं आपको एक बहुत सरल सी भाषा में बात करता हूं और आपसे ये कहता हूं सर, अगर आपने रूरल एग्रीकल्चर लैंड ट्रांसफर करी है, यानी ग्रामीण क्षेत्र में स्थित कोई कृषि भूमि ट्रांसफर करी है, तो इस कृषि भूमि के ट्रांसफर पर तो कोई कैपिटल गेन आता ही नहीं, यानी किसी प्रकार का टैक्सेशन होगा ही नहीं। लेकिन अगर शहरी क्षेत्र में आपकी कृषि भूमि है एक, यानी मैं उसे संक्षिप्त में बोलूं अर्बन एग्रीकल्चर लैंड, या मैं बोलूं आपको कि कोई पर्टिकुलर रेजिडेंशियल लैंड है, ठीक है, कोई रेजिडेंशियल लैंड है दोस्तों, चाहे वो आपकी अर्बन एरिया में है चाहे रूरल एरिया में है, इसी प्रकार से कोई इंडस्ट्रियल लैंड है, इसी प्रकार से कोई कॉमर्शियल लैंड या प्रॉपर्टी है जो अर्बन एरिया में हो चाहे रूरल एरिया में हो, ये सारी संपत्तियाँ अगर बिकती हैं एक्सेप्ट रूरल एग्रीकल्चर लैंड, तो दोस्तों इन सारी पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज के बेचने पर आपको कैपिटल गेन की लायबिलिटी डिटरमाइन करनी पड़ेगी। मैं ये नहीं कह रहा कि आपका कैपिटल गेन ही आएगा, लॉस भी हो सकता है, लेकिन अगर कैपिटल गेन है तो उस कैपिटल गेन का कंप्यूटेशन एक इशू है और उस कैपिटल गेन के संदर्भ में ITR फाइल करना आज की इस पर्टिकुलर वीडियो का विषय है, जो मैं आगे आपके साथ और स्पष्ट रूप से डिस्कस करता हूं। अब दोस्तों मेरा मुख्य प्रश्न था आज की वीडियो का, क्या कैपिटल गेन का पुनः नियोजन करने पर भी ITR भरना जरूरी है? ये बात मैं क्यों आपके सामने लेकर के आया, क्योंकि फाइनेंस एक्ट नंबर 2 2019 ने, finance (no.2) act 2019 ने Income Tax Act की धारा एक सौ उनतालीस जो ITR भरने के संदर्भ में व्यवस्था करती है, उसमें एक 6th प्रोविजो है दोस्तों। ये 6th प्रोविजो मैंने आपके रेफरेंस के लिए भी रखा है यहाँ पे। उसमें एक अमेंडमेंट किया। क्या अमेंडमेंट किया कि ITR भरने के पर्पजेज से आपकी टोटल इनकम की गणना without exemption of section 54 to 54 GB की जाएगी। बोले जी क्या मतलब? मैं आपको एक उदाहरण से यदि एक बात समझाऊं तो मैं ये बोल सकता हूं, मान लीजिए सर मैंने एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी 10 लाख रुपए की या 40 लाख रुपए की बेची, वो कोई मकान था, 40 लाख की प्रॉपर्टी बेची, मुझे 25 लाख रुपए का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ। तो लॉ ये कहता है कि भाटिया जी आप 25 लाख रुपए का नया रेजिडेंशियल हाउस खरीद लीजिए तो आपको कैपिटल गेन की एग्जम्पशन मिल जाएगी। ठीक है, अगर ये 40 लाख की प्रॉपर्टी जो मैंने बेची दोस्तों वो एक रेजिडेंशियल लैंड थी, मकान नहीं थी, तो लॉ कहता है पूरे 40 लाख रुपए री इन्वेस्ट कर दीजिए, यानी section 54 या section 54F Income Tax Act में जो भी लागू हो वो एप्लीकेबल सिचुएशन होगी। इसी प्रकार से कैपिटल गेन एग्जम्पशन के और भी कुछ सेक्शन है, 54B एग्रीकल्चर लैंड के लिए है, 54 EC यूजुअली 50 लाख का long term capital gain reinvestment अगर आप NHAI बॉन्ड या रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन बॉन्ड में करते हैं तो वहां कैपिटल गेन की एग्जम्पशन मिलती है। तो लॉ ने दोस्तों जो इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट कर दिया वो क्या कर दिया कि ITR भरने के पर्पजेज से आपके टोटल इनकम की गणना विदाउट कंसिडरिंग section 54 टू 54 जीबी की जाएगी। यानी वैसे तो मेरा 25 लाख रुपए का कैपिटल गेन मैंने री इन्वेस्ट कर दिया, मुझे कैपिटल गेन की एग्जम्पशन मिलनी चाहिए, लेकिन क्योंकि बिना 54 की एग्जम्पशन के मेरी टोटल इनकम 25 लाख है तो मुझे रिटर्न भरना मैंडेटरी है। तो एक तरीके से सर अब तक यानी असेसमेंट ईयर 2021 से पहले अगर आपने एक प्रॉपर्टी बेची और नई प्रॉपर्टी खरीद ली तो आप ये मान के बैठ रहे थे तो मेरा तो कैपिटल गेन एग्जाम्प्ट है, मुझे रिटर्न रिटर्न क्या भरनी है। हालाँकि मेरे जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट जो भी आपके संपर्क में है वो सब यही बोलेंगे नहीं सर रिटर्न जरूर भरिए, पर लोग नहीं भर रहे थे। अब मैं यही चीज लोगों की नॉलेज में लाना चाहता हूं, नहीं साहब आपके लिए रिटर्न भरना मैंडेटरी हो गया। सुनिएगा sir, provided also every person being an individual or HUF or an association of person, body of individual, whether incorporated or not, or artificial juridical person, if his total income or total income of any other person in respect of which he is assessable under this act during the previous year without giving effect to the provisions of clause 38 of section 10, 10A, 10B, 10BA और section 54, ये हैं दोस्तों एग्जम्पशन के सेक्शन कैपिटल गेन के 54, 54B, D, E C, F, G, G A, G B और चैप्टर 6 से एक्सीडेड, बिना आपको एग्जम्पशन दिए टोटल इनकम एक्सीड कर गई, maximum amount which is not chargeable to income tax shall on or before the due date furnish a return of his income or income of such other person during the previous year in the prescribed form, verified in the prescribed manner, setting forth such other particular as may be prescribed. तो आई होप आपको मेरा मैसेज मिल गया होगा कि हाँ सर रिटर्न भरना मैंडेटरी है बिना एग्जाम्पशन देखे। ये बात अलग है कि अगर आपने रिटर्न भर दी, ठीक है, तो आपको, क्योंकि रिटर्न भरना मैंडेटरी था एग्जाम्पशन लेने के बावजूद, तो एक क्वेश्चन यहां पर और जुड़ता है जो मुझसे कुछ लोगों ने पूछा कि भाटिया जी मान लीजिए मैं किसी वजह से रिटर्न नहीं भर पाया और मेरी एग्जम्पशन के लिए एंटाइटलमेंट थी, तो क्या बाद में जब डिपार्टमेंट मेरे को नोटिस दे के रिटर्न मांगे और मैं रिटर्न में एग्जम्पशन क्लेम करूं तो डिपार्टमेंट रिटर्न का मेरे को जो एग्जम्पशन मैं क्लेम कर रहा था वो देने से मना कर सकता है? नहीं सर। यानी आप रिटर्न नहीं भी भरते तो आपकी एग्जम्पशन क्लेम मना नहीं होगी, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन रिटर्न भरना मैंडेटरी है, वो आपको पक्ष समझना पड़ेगा। अब रिटर्न यदि नहीं भरते हैं तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, मैं आपको उस पर लिए चलता हूं। तो देखिए दोस्तों, ITR न भरने के क्या परिणाम हो सकते हैं। पहले आपने मेरे साथ सीख लिया कि हाँ सर रिटर्न भरना तो मैंडेटरी है without going into the exemption of 54 to 54 GB. तो अगर आप रिटर्न नहीं भरेंगे, ठीक है, तो क्या कैपिटल गेन की एग्जम्पशन नहीं मिलेगी? मैंने स्पष्ट बोल दिया नहीं सर, एग्जम्पशन तो आपको मिलेगी, लेकिन रिटर्न नहीं भरने के और कुछ कॉन्सिक्वेंसेज हैं जो आप फेस कर सकते हैं। एक 234F में फीस लगेगी 1000, 5000, 10,000 एज द केस में भी, उसके लिए आपको तैयार रहना है। दूसरा सर, अगर आपके कैपिटल गेन की गणना में कहीं पर कोई प्रकार की गड़बड़ी है या कुछ कैपिटल गेन की एग्जम्पशन है, कुछ टैक्सेबल है, तो जो टैक्सेबल पोर्शन है जिस पर आप टैक्स किसी वजह से नहीं दे पा रहे, उस पर आपको सेक्शन 270A में पेनल्टी लग सकती है, जो होती है 50% ऑफ टैक्स पेएबल या 200% of tax payable, depending upon कि आपने जो इनकम छुपाई भारत सरकार से, क्या वो अंडर रिपोर्टिंग की कैटेगरी में है या मिस रिपोर्टिंग की कैटेगरी में। और तीसरी बात दोस्तों, आपको जो भी कैपिटल गेन टैक्स लायबिलिटी बनेगी उसकी वजह से 234 234A, 234B या 234C का टैक्स देना पड़ता है, पड़ सकता है अगर एग्जम्पशन लेने के बावजूद कोई टैक्स बनता है तो। हाँ, अगर एग्जम्पशन लेने की वजह से आपका कोई टैक्स नहीं बनता दोस्तों, तो पेनल्टी और ब्याज नहीं देना, उस परिस्थिति में आपको फीस ही देनी पड़ेगी। ये एक मेन यहाँ पर रिजल्ट हो सकता है जो मैंने आपके सामने रखा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज की वीडियो को आप उपयोगी पाएंगे। You will find it useful to you. And through this particular video I wanted to update you that those who are selling one real estate, investing into another real estate and have an assumption that okay, my capital gain is exempt. Even if you are entitled to avail a capital gain exemption, you must file your return of income because section 139 asks you to do so. And non-filing of the return, however, अगर आपने रिटर्न नहीं भरी तो आपकी एग्जम्पशन तो नहीं जाएगी मित्रों, लेकिन आपको इस परिस्थिति में फीस का कोई भुगतान इनकम टैक्स लॉ में करना पड़ सकता है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से रादर अगर आप मेरे से पूछेंगे एज अ CA, मैं हमेशा ये एडवाइस करूंगा, अगर आपके कोई ट्रांजैक्शन है रियल एस्टेट से रिलेटेड सेल के या इवन परचेज के, तो आप अपनी ITR जरूर भरिए आपके CA अथवा टैक्स कंसल्टेंट की राय लेकर के, क्योंकि रिटर्न भरना सर नहीं भरने से हमेशा फ्रूटफुल एक्सरसाइज रहती है। तो आज के लिए दोस्तों मैं अपनी इस पर्टिकुलर वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, थैंक यू।